कोई मुझे भाई बोलता है, कोई मुझे बेटा बोलता है, मैं अब गुजरात का भाई और गुजरात का बेटा बन गया हूँ, हर परिवार का हिस्सा बन गया हूँ, आपको वचन देता हूँ, गुजरात के बाद आपका भाई बन के, आपका बेटा बन के, जब सरकार बनेगी, आपके परिवार की जिम्मेदारी मैं संभालूँगा, महिंगाई हो गई ना सबसे ज़्यादा बहुत, घर का घर्चा नहीं चलता ना, बच्चे पालने मुश्किल हो गए, हर चीज के दाम बढ़ गए, सबसे पहले महिंगाई दूर करूँगा मैं, एक मार्च के बाद, एक मार्च के बाद, आपके घर का बिजली का बिल आपको भरने की जुरूरत नहीं है, मैं आपके घर का बिजली का बिल भरूँगा, दिल्ती में 24 घंटे बिजली आती है लेकिन बिजली का बिल जीरो आता है पंजाब में हमारी सरकार है पंजाब में 24 घंटे बिजली आती है लेकिन बिजली का बिल जीरो आता है गुजरात में भी एक मार्च के बाद 24 घंटे बिजली आएगी लेकिन बिजली का बिल जीरो आएगा ये मैजिक है जादू है 24 घंटे बिजली और बिजली का बिल जीरो पूरी दुनिया में कहीं नहीं है केवल दिल्ली और पंजाब में है अब गुजरात में भी होगा उपर वाले से वर्दान मिला है मेरे को, केवल केजरी वाल को आता है, भाजपा वालों को भी नहीं आता, कॉंग्रेस वालों को भी नहीं आता, मैं गुजरात में भी करूँगा सरकार बनने वे, दूसरी चीत, आपके बच्चों के लिए स्कूल बन वाऊंगा, बहुत शानदार स्कूल, उसमें गरीबों के और अमीरों के एक साथ बच्चे बैठके पढ़ते हैं, एक ही डेस्क पे जज का बच्चा, आईएस का बच्चा और रिक्षेवाले का बच्चा एक साथ बैठके पढ़ते हैं, अब गरीबों के बच्चे दिल्ली में रिक्षेवाले का बच्चा इंजीनियर बन रहा है, मजदूर का बच्चा डॉक्टर बन रहा है, गरीबों के बच्चे वकील बन रहे हैं, ऐसे ही तो गरीबी होगी, दूर होगी देश की, है की नहीं है, जब हम अच्छे शिक्षा देंगे, तो गुजरात के अंदर भी शानदार स्कूल बन व अब आपको प्राइवेट स्कूलों की ज़्यादा फीस देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपके बच्चों के अच्छी शिक्षा दूँगा, आपके बच्चों को अच्छा भविश्य दूँगा, आपके बच्चों की जिम्मेदारी मेरी, बच्चों की शिक्षा की जि अगर कोई बिमार होता है आपका भाई उसका खर्चा उठाएगा आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है बेरोजगारी भी बहुत हो गई है कि नहीं है दिली में पान साल में मैंने बारा लाख बच्चों के लिए रोजगार तैयार के गुजरात में भी बच्चों को रोजगार देंगे और जब तक रोजगार नहीं मिलता हर बेरोजगार बच्चे को हर महीने तीन-तीन हजार मैं सीधा साथ आदमी हूँ, पढ़ा लिखा आदमी हूँ, शरीफ आदमी हूँ, मेरे को गुंडगर्दी करनी नहीं आती है, उन लोगों की तरह है, मेरे को मार पीट करनी नहीं आती, गाली कलोज करना नहीं आता, गुंडगर्दी करनी नहीं आती, पढ़ा लिखा आदमी स्कूल बनाने आते हैं अगर आपको अपने बच्चों के लिए स्कूल चाहिए मेरे पास आजाना और अगर गुंडा गर्दी करनी है उनके पास चले जाना अगर अपने अस्पताल बनाने है मेरे पास आजाना अगर आपने गाली कलोच करना उनके पास चले जाना ब्रष्टाचार करना उनके पास चले जाना मैं आपकी सड़के बनवा दूँगा बिजली दे दूँगा पानी दे दूँगा ये सब करना मेरे को आता है राजनीती करनी निया अब में रस्ते में आ रहा था कुछ लड़के बीच में चिला रहे थे मोदी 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 मैं उनको भी कहना चाहता हूँ उनसे मेरा कोई द्वेश नहीं है वो जिसका नाम लेना चाहते हैं ले वो जिसको वोट लेना चाहते हैं वोट दें उनको मैं यह कहना चाहता हूँ उनके बच्चों के लिए भी स्कूल मैं बनवाँगा उनके घर के लोगों का भी इलाज मैं करवाँगा उनकी बिजली भी मुफ्त मैं करूँगा वो भी मेरे हैं और एक दिन आएगा जब उनको मैं अपनी पार्टी में शामिल करूँगा उनका दिल जीतूँगा उनका दिल जीतेंगे उनसे मैं कहना चाहता हूँ 27 साल में तुम्हें क्या मिला 27 साल में क्या दिया यह को आपके स्कूल बनवाए आपके स्कूल बनवाए अरे कितने मोके तो दे दिये तुम लोगों को और कितने मौके मांगोगे मैं आज आप लोगों के पास आया हूँ सबसाई साल तुम लोगों ने उनको दिये मैं किवल एक मौका मांगने आया हूँ एक बार पांक साल मिर को दे दो अगर मैं काम ना करूँ अगली बार मिर को वोट मत देना अगली वार मैं आपके बीच में नहीं हूंगा अगर मैं काँणा रूपार मेरे बास चुनाव लटने के पैसे नहीं है मैं हम लोगोंने कटर》 साथ साल से मुख्यमंत्री हूं दिली का मैं चाहताぎा करोणो रूपे को माले तो हजारर करोण मेरा बैंक अकाउंट भी खा ली है, मेरी पार्टी का बैंक अकाउंट भी खा ली है आप लोगों को सपोर्ट चाहिए कभी किसी मुक्यमंत्री को देखा है, ऐसे सडकों के उपर पसीने बहाते हुए पूरे गुजराज में गुप रहा हूँ, मैं सडकों के उपर गुम रहा हूँ, धूप के अंदर पसीने बहा रहा हूँ आप लोगों का साथ चाहिए, एक प्रॉमिस करो, मेरे यहां जाने के बाद सब अपना फोन निकालेंगे और वाटसअप खोलेंगे, वाटसअप में जितने भी नमबर को मेसेज करेंगे, दोस्त को, रिष्टेदार को मेसेज करेंगे कि एक मौका इस बार केजरीवाल को देते हैं, एक बार इसको ट्राई करके देखते हैं, करेंगे कि नहीं करेंगे सब लोग अपने अपना फोल के मेसेज करेंगे जो जो करेंगे हाथ उठा हो जगा बागी लोग भी उठा दो यार हमारे ये कैंडिनेट यहां से है चेतन भाई इनके इनको भारी बहुमत से जिताना है सबसे ज़्यादा मार्जिन से पूरे गुजरात में जिताना इनको इनके आगे जाडू का निशान होगा जाडू का बटन दवाना है इतना बटन दवाना है इतना बटन दवाना है कि बटन खराब हो जाए थैंक यू नमस्कार मैं हूं आनक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योस 24